जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो SKT के लिए होने वाला है। उनका एक टॉपिक जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, fire safety and protection. Okay, तो ये स्टोर के अंदर, वेयर हाउस के अंदर फायर से कैसे बचना है, कैसे सेफ्टी रखनी है। ओके, तो इसके ऊपर ये क्लास होने वाली इम्पोर्टेंट क्लास है। ओके, इस एक ही वीडियो में मैं आपका पूरा कंप्लीट एक टॉपिक क्लियर करवाने वाला हूँ। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। इस वीडियो के एंड में आपको आपके दो नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, तो इस वीडियो में मैं एक ही वीडियो में पूरा यहाँ पर निचोड़ Fire Safety का पूरा निचोड़ इसी वीडियो में लेके आया हूँ और गारंटी के साथ कहता हूँ इस वीडियो से बाहर कुछ नहीं जाने वाला। ओके, तो इस बार कैंडिडेट के लिए गोल्डन चांस होने वाला है। जल्दी आपके एडमिट कार्ड भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इससे रिलेटेड मैं नेक्स्ट वीडियो लेके भी आऊँगा। ओके, तो आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ, SKT का कंप्लीट कोर्स यहाँ पर एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, जिसमें आपको कंप्लीट थ्योरी, थ्योरी प्लस आपको इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज ट्रेड से रिलेट और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और आपको मॉक टेस्ट भी देखने को मिल जाएंगे इस एप्लीकेशन पर। तो एप्लीकेशन पर आपको बाइलिंगुअल देखने को मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश। ओके, तो वहाँ पर आपको सब कुछ सिस्टमेटिक ढंग से, प्रत्येक टॉपिक सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक ढंग से आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपकी एग्ज़ाम क्लियर करवाने में महत्वपूर्ण होंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, आपके स्टोर में आपकी संपूर्ण संपत्ति होती है, यानी कि स्टोर के अंदर जो माल होता है वो काफ़ी बड़ी मात्रा में होता है और काफ़ी आपकी इन्वेंट्री का हिस्सा होता है। ओके, आपका संपूर्ण बिजनेस जो है, पूरा का पूरा बिजनेस जो है आपके स्टोर में टिका होता है। तो यहाँ पर fire protection, fire safety जो है आपकी स्टोर सिक्योरिटी का भी हिस्सा है, क्योंकि अगर आपका स्टोर में आग लगती है तो उससे नुकसान आपके संपत्ति को भी होने वाला है। तो यहाँ पर आपके नुकसान को कम करने के लिए यहाँ पर Fire Safety को यूज में लिया जाता है, फायर इक्विपमेंट्स को यूज में लिया जाता है। तो फ्रेंड्स बता देता हूँ, नॉर्मल जानकारी के लिए बता देता हूँ, फायर जो आपके गोदाम के अंदर जो आग लगती है वो तीन कारणों से, तीन कारणों से मिलकर लगती है। ओके, तो आग लगने का तीन जो कारण है वो त्रिकोण, अग्नि त्रिकोण भी बोलते हैं इसको। ओके, पहला इसका हिस्सा है, पहला पार्ट है इसका, यहाँ पर आप ऑक्सीजन ले सकते हैं। ओके, पहला ऑक्सीजन, दूसरा अगर लेते हैं तो आप ईंधन यानी कि फ्यूल। ओके, और तीसरा बात करें तो तीसरे में आप यहाँ पर हीट, उष्मा ले सकते हैं, पर्याप्त उष्मा। ओके, तो इन तीनों से मिलकर अग्नि त्रिकोण बनता है, अग्नि पैदा होती है। जब ये तीनों, जब ईंधन, फ्यूल, साथ में आप पर्याप्त ऑक्सीजन और यहाँ पर तीसरा जो है आपका उष्मा, हीट, तो इन जैसे ये तीनों मिलते हैं आग लग जाती है। ओके, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन जो है वायुमंडल में 21% ऑक्सीजन है। ओके, और नाइट्रोजन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी 78%। ओके, और बचे हुए एक में अदर देखने को मिल जाएगी। तो 21% ऑक्सीजन यहाँ पर होती है वायुमंडल में, और आग पकड़ने के लिए ओनली और ओनली 16% ऑक्सीजन पर्याप्त होती है। अगर 16% ऑक्सीजन मिल गई इन दोनों को, फ्यूल, ईंधन और हीट को अगर 16% भी ऑक्सीजन मिल जाती है तो आग पकड़ लेते हैं। तो हम पढ़ने वाले हैं Fire Safety, फायर से कैसे बचा जा सकता है। ओके, तो सुरक्षा कितने प्रकार की होती है? तो सुरक्षा जो है तीन प्रकार की होती है। सुरक्षा एक तो सेल्फ सेफ्टी, खुद की सेफ्टी, जो वर्कर जो है गोदाम के अंदर उनकी सेफ्टी। दूसरी है जनरल वर्कशॉप सेफ्टी, जो आपके गोदाम के अंदर सामान वगैरह है उनकी सेफ्टी। ओके, तीसरे मशीन टूल सेफ्टी, जो आपकी मशीनें हैं उन पुर्जे हैं तो उनकी सेफ्टी। तो ये तीन प्रकार की सेफ्टी होती है। ओके, अब आता है आग क्यों लगती है। तो आग जो वर्कर होते हैं या फिर अदर कंडीशन होती है तो उनके द्वारा आग पकड़ने के चांस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि ये जो है वर्कर मान लो या फिर कोई भी बंदा मान लो, या अगर ये सेफ्टी यहाँ पर निर्देशों का पालन नहीं करते हैं, फायर निर्देशों का पालन नहीं करते हैं कि पता होता है कि यहाँ पर वर्क हाउस में, वेयर हाउस में आपको धूम्रपान निषेध होता है, तो कई यहाँ पर धूम्रपान करते हैं, ओके। और कई कारण हैं जो कि आपको नोट्स में कंप्लीट एक एक टॉपिक से आपको देखने को मिल जाएगा कि आग के कौन से कौन से तरीके होते हैं, कौन कौन से तरीके से आग से बचा जा सकता है। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आग जो है उसके भी कई प्रकार होते हैं, सामान्यतः पांच प्रकार माने गए हैं आग के, ओके। तो आग को पदार्थ के प्रकार के आधार पर A B C D E K के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, के और ई एक ही बात है, ओके। तो फायर क्लासिफिकेशन, आग जो है पांच प्रकार की होती है, तो इनको पांच भागों में बांटा गया, ए बी सी डी और के, ओके, जो कि आग के लिए ईंधन है, ओके, यानी कि जो फ्यूल है, ईंधन, ओके, तो वो उसके आधार पर आग को पांच भागों में बांटा गया है। तो पहला बात कर लेते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स, पहला है class A fire. Class A fire की बात करें तो ये होती है साधारण ज्वलनशील पदार्थ जैसे कागज, कचरा, कुछ प्लास्टिक, लकड़ी, कपड़ों शामिल है। तो जो आग जो है कागज में लगती है, कचरे में लगती है, प्लास्टिक और लकड़ी और कपड़ों में जो लगती है आग, तो वो क्लास ए के अंतर्गत आती है, ओके। और इसके लिए थंब एक वैज्ञानिक था यहाँ पर, ओके, तो उन्होंने एक नियम दिया था। ये थंब का यह नियम यह है कि यदि यह राख को पीछे छोड़ देता तो यह कक्षा ए की आग है, यानी कि आग लग चुकी है, उसके बाद जो अवशेष जो है, अगर अवशेष में आपके पास राख बचती है तो वो क्या है, क्लास ए की, ए की फायर है, ओके। यानी कि इन सब के बाद में, इन, इन पदार्थों में आग लगने के बाद में पीछे क्या बचेगा, राख बचेगी, ओके। तो जिन भी पदार्थों में आग लगने के बाद में राख बचती है तो वो क्लास ए में आते हैं, ओके। तो इजी है। अगला है क्लास बी फायर। तो आग का अगला बी प्रकार है, इनमें कौन कौन सी आ, ज्वलनशील गैस से, गैस या तरल पदार्थों से युक्त आग जैसे प्रोपेन, तेल और गैसोलीन। तो ये सब जो है यहाँ पर क्या होते हैं, क्लास बी के अंतर्गत आते हैं। ओके, ज्वलनशील गैस से तरल पदार्थों से युक्त आग जैसे प्रोपेन, तेल और गैसोलीन। ओके, इसमें लुब्रिकेंट्स वगैरह, एलपीजी, ये सब आ गए इसके अंदर। ओके, अगला है यहाँ पर सी। जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर एलपीजी, सीएनजी जो भी है ये क्लास बी में आएंगे। ओके, अगला है क्लास सी फायर। आग का अगला प्रकार है सी। इसमें सक्रिय विद्युत घटकों में लगे इलेक्ट्रिकल फायर जो होती है, जो आपके घर में या फिर वेयर हाउस में, स्टोर में जो आपके विद्युत कंपोनेंट्स, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स होते हैं, उनमें सक्रिय यानी कि धारा बह रही है। ओके, अगर बहती हुई धारा वाले विद्युत इक्विपमेंट्स में आग लगती है तो वो क्लास सी के, सी फायर के अंतर्गत आते हैं। ओके, तो हो गए क्लास सी। अब अगला है यहाँ पर डी, अगला प्रकार है डी। तो इसमें होता है डी, डी से आप कनेक्ट कर सकते हैं धातु। ओके, मेटल्स में जो आग लगती है वो क्लास डी फायर के अंतर्गत आती है। तो थंब एक वैज्ञानिक है, यहाँ पर थंब का एक नियम यह है कि यदि धातु का नाम यू एम लास्ट में यू एम अक्षरों के साथ समाप्त होता है तो यह कक्षा डी की आग है। ओके, इसके उदाहरण एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के लास्ट में यू एम आता है, मैग्नीशियम यू एम आता है, बेरिलियम यू एम आता है और सोडियम, इसमें भी यू एम आता है। ओके, तो जिस भी धातु के लास्ट में यू एम आता है, ओके, और उनमें जो आग लगती है वो होती है क्लास डी फायर के अंतर्गत। हालांकि यहाँ पर एक आपको एक्सेप्शन अपवाद देखने को मिल जाएगा जो कि है जिंक। जिंक में यू एम नहीं आता। ओके, तो यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं जिन के लास्ट में, जिन धातुओं के लास्ट में यू एम आता है तो उनमें जो आग लगती है वो क्लास डी फायर के अंतर्गत आती है। ओके, अगला है यहाँ पर क्लास के फायर। तो वनस्पति या खस, पशु खाना पकाने के तेल या वसा से जुड़ी आग, डीप फैट फ्रायर का उपयोग करते हुए वाणिज्यिक खाना पकाने के लिए संचालन में आम है। तो जो भी आपके कैसे आप कनेक्ट कर सकते, किचन। अब किचन में क्या होता है, वनस्पति तेल होता है, खाने खाने पकाने वाला तेल होता है, होटल में आप जो देखते हैं किचन रूम उसमें आग लग जाती है। तो ये सब जो है क्लास के फायर, के से किचन, डी से धातु, ओके, और सी से आप कनेक्ट करेंगे तो इसमें आएगा इलेक्ट्रिकल फायर, और बी से आप यहाँ पर फ्लूइड्स, ओके, गैसेज और फ्लूइड्स में बी में आती है, और ए में सभी कपड़े, यहाँ पर कागज़, ये सब क्लास ए की आग है। तो ये हो गए आपके प्रकार, कितने प्रकार की आग होती है। अब बात कर लेते हैं इन आग को बुझाने के लिए इस किस प्रकार के Extinguisher यानी कि अग्निशामक यंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं Fire Extinguisher आग बुझाने के काम में आता है। ओके, तो ये fire_fighting_equipments में शामिल होते हैं। तो इनकी बात करें तो यहाँ पर पहला है ड्राई केमिकल Extinguisher, अग्निशामक। ओके, तो ड्राई केमिकल में ये फ्रेंड्स यहाँ पर ए बी सी यानी कि class A fire, class B fire, class C fire तीनों को बुझा सकता है ये। ओके, और ड्राई केमिकल Extinguisher से ए बी सी तीनों को बुझाया जा सकता है। और इसकी लिमिट्स की बात करें तो ये सामान्यतः रूफिंग इंडस्ट्री के लिए उपयुक्त है और इसे मल्टीपर्पज़ Extinguisher भी कहते हैं। ड्राई केमिकल Extinguisher को मल्टीपर्पज़ Extinguisher भी कहते हैं। अब अगला है यहाँ पर फोम Extinguisher. फोम Extinguisher की बात करें तो एक ओनली क्लास बी फायर जो कि तेल में लगती है, ओके, ल्यूब्रिकेंट्स में लगती है, गैसेज में लगती है, तो ये ओनली क्लास बी फायर को बुझाता है फोम Extinguisher. ओके, तो फोम Extinguisher को क्या बोलते हैं? Alcohol resistant and aqueous film forming foam, A F F. Okay, तो ये महँगा होता है फ्रेंड्स, फोम Extinguisher महँगा होता है, ये लिमिटेशंस है इसकी। ओके, अगला केवल वर्ग बी पर प्रभावी होता, होता है, तो इससे केवल ओनली ओनली बी प्रकार की आग को बुझाया जा सकता है और सेल्फ लाइफ सीमित होती है। जो इनकी लाइफ की बात करें, ड्यूरेशन की बात करें, जीवन काल की बात करें, एक्सपायरी डेट बहुत सीमित होती है। ओके, अब अगला Extinguisher बात करें यहाँ पर वाटर Extinguisher, तो ये ओनली क्लास ए फायर को बुझाने में काम में आता है। कपड़े, कागज़ में जो आग लगती है, प्लास्टिक में, तो उनमें काम में आता है। इसको आप क्लास बी में नहीं यूज कर सकते क्योंकि इसमें फ्लूइड्स होता है। आप जानते हैं जैसे ही आप गर्म तेल में पानी का छिटका मारते हैं तो उससे क्या होता है, आग और तेज से भड़क जाती है। ओके, तो इसमें यूज बी में यूज नहीं किया जाता और ना ही डी में किया, सी में किया जाएगा। तो सी में क्योंकि यहाँ पर विद्युत की आग जो है सी के अंतर्गत आती है, तो जैसे ही आप पानी डालेंगे इलेक्ट्रिकल फायर में तो इससे आयनों के कारण धारा प्रवाहित होगी और जो आग बुझा रहा है फायर फाइटर उसको जान माल के नुकसान हो सकता है। ओके, तो इसको ओनली ए पर यूज किया जाता है। अगला मेटल एक्स Extinguisher, ये प्रकार है यहाँ पर मेटल Fire Extinguisher के, ओके। तो ये डी बी सी तीनों को बुझा सकता है, ओनली ए को छोड़कर, ओके। तो ये महँगा होता है मेटल इसके लिमिटेशन की बात करें कम, ये महँगा होता है और इसको सूखा रखना चाहिए, क्या गीला होता है तो ये काम नहीं करेगा। क्लास ए फायर अप्रभावित होता है, तीनों को बुझा सकता है और ए को नहीं बुझाता ये, ओके। आमतौर पर रूफिंग इंडस्ट्री में उपयुक्त है, आवश्यक है। अगला है carbon dioxide extinguisher C O two. तो ये जो है बी और सी दोनों प्रकार की आग को बुझा सकता है, ओके। तो इसमें क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड Extinguisher में, इसमें आप भी जानते हैं जैसे मैंने पहले बताया आग लगने के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी है। तो कार्बन डाइऑक्साइड भारी गैस होती है जो जहाँ पर हम जहाँ पर आग लगी होती है वहाँ पर हम C O two carbon dioxide extinguisher से सी ओ टू छोड़ते हैं। तो इससे क्या होता है, भारी होने के कारण जहाँ पे आग लग रही है वहाँ पर सी ओ टू जमा हो जाती है और रिप्लेस कर देती है ऑक्सीजन को। तो वहाँ पर इन फायर त्रिकोण जो है, अग्नि त्रिकोण टूट जाता है और आग बुझ जाती है। तो ये इसी सिद्धांत पे काम करता है। यह सीमित क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है, ओके। तो ऑक्सीजन की कमी पैदा होगी, जो छोटा क्षेत्र होता है वहीं पे आप इसको यूज कर सकते हैं। ऐसे नहीं है कि आप बड़े ग्राउंड में यहाँ पर इसको यूज करेंगे, इससे वहाँ पर ये काम में नहीं आता। ओनली छोटा क्षेत्र। तेज़ हवा की स्थिति में प्रभावी नहीं होता। अगर तेज़ हवा चल रही है तो तेज़ हवा में ये कार्बन डाइऑक्साइड खुद ही रिप्लेस हो जाएगी, ओके। ये एक जगह नहीं टिकी रहेगी, ओके। अगला है निर्वहन के दौरान शीतदंश पैदा कर सकती है, डिस्चार्ज होता है तब फर्स्ट बाइट पैदा कर सकती है, ओके। अगला है यहाँ पर हेलन Extinguisher, ओके। तो ये बी और सी को बुझा सकता है, ओके। ये महँगा होता है, एक्सपेंसिव होता है, not effective in windy conditions, जो तेज़ हवा होती है उसके अंदर ये भी काम में नहीं होता है, ओके। महँगा होता है। अत्यधिक गर्म आग में अपघटन के कारण जहरीली गैसें निकल सकती है, ये इसकी कमियां है। अब अगला है यहाँ पर लास्ट है पोटेशियम एसीटेट Extinguisher. तो ये ओनली के को बुझाता है जो किचन में लगती है, ओके। तो ये एक्सपेंसिव होता है, महँगा होता है। तेल और वसा का उपयोग करके वाणिज्यिक खाना पकाने के संचालन के लिए गीला रासायनिक बुझाने वाला यंत्र, ये वेट होता है पोटेशियम एसीटेट Extinguisher के को बुझाता है, ओके। तो ये हो गए Fire Extinguisher, ओके। तो इनकी कमियां भी बता दी मैंने, यहाँ पर किस प्रकार की आग को बुझा सकते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया।
अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, एक और इम्पोर्टेंट है यहाँ पर फायर, यूजिंग Fire Extinguisher. इनको यूज कैसे करना है, अगर बंदा परफेक्ट ही नहीं है कैसे यूज करना है, तो इन इक्विपमेंट्स का स्टोर में होने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इनको चलाना भी आना चाहिए, आपको परफेक्ट होना चाहिए इन चीज़ों के अंदर, क्योंकि आपकी सारी संपत्ति जो है, जान माल सब स्टोर के अंदर होता है। तो इनके यूज के लिए आपको ट्रेन होना ज़रूरी है। ओके, अग्निशामक यंत्रों का उपयोग करते समय कर्मचारियों को प्रारंभिक चरण के अग्निशामक की पास प्रणाली को नियोजित करना चाहिए। तो ये पास प्रणाली क्या है, तो पास प्रणाली को आपको फॉलो करना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, पास प्रणाली का पूरा रूप देखें तो पी का अर्थ है pull the pin on the extinguisher. जो आपका अग्निशामक यंत्र होता है उसके अंदर पिन लगी होती है, पहले उसको पुल करना है, खींचना है बाहर। ओके, उसके बाद A, aim at the base of the fire. जो आपका बेस होता है जहाँ पर, अब मान के चलो आपकी आग जो है एक ड्रम के अंदर लगी है, जिस ड्रम के अंदर क्या है, आप ल्यूब्रिकेंट्स मान सकते हैं, पेट्रोल का ड्रम है। ओके, और आपको एम, आपको टारगेट करना है किस पे, उस ड्रम पे आपको टारगेट करना है, ड्रम के ऊपर आपको टारगेट करना, ना कि स्टोर के पूरे चारों तरफ। ओके, तो यहाँ पर ओनली ड्रम पर आपको फायर करना है। ओके, अगला है स्क्वीज द हैंडल. जो हैंडल होता है उसको आपको प्रेस करना है, दबाना है। पहले तो आपको क्या करना है, पिन निकालनी है, उसके बाद आपको एम टारगेट किसको करना है, आपको आपको टारगेट जो आपको बेस जहाँ पर आग लगी होती है वहाँ पर आपको टारगेट करना है। उसके बाद आपको स्क्वीज द हैंडल, जो हैंडल होता है उसको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद जो आप, जो भी आपका कंपोनेंट्स है, जो भी आपका ड्राई पाउडर हो, फोम पाउडर हो, तो जो भी आपका Extinguisher है वो बाहर निकलेगा पुल करने से। ओके, तो अगला है S, sweep at the fire moving from side to side. Okay, तो आपको ऐसे फायर पर जो है स्वीप करना है कि पहले साइड से साइड करना है। ओके, आपको बता देता हूँ यहाँ पर आप इस प्रकार से मान लो यहाँ पर आग लगी है। ओके, और यहाँ पर चारों तरफ इसके अंदर आग लगी हुई है, तो आपको Fire Extinguisher से क्या करना है, यहाँ पर पहले तो आपको इसी में यहाँ पर आ, आपको फोकस करना है, ना कि पूरे कमरे में। जिस चीज़ पर आग लगी होती है ना वहीं पर आपको प्रेस करना है, तो वहीं पर आपको Extinguisher यूज करना होता है। अब आपको तरीका बता देता हूँ, यहाँ पर बात करें तो आपको Extinguisher लेकर ना कि यहाँ पर मिडल में, सेंटर में, यहाँ पर बता देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे ये हो गया, यहाँ मान लो यहाँ पर आग लगी है, यहाँ पर सेंटर में आपको फोकस नहीं करना, आपको अगर तुरंत आग बुझानी है तो आपको जहाँ से फैल रही है, मान लो यहाँ से फैल रही है, तो यहाँ पर ही आपको फॉलो करना है Fire Extinguisher से, अग्निशामक यंत्र से यहाँ पर, क्योंकि आग जो है अगर आप यहाँ बुझाएंगे तो आग साइडों से फैलती जाएगी, यहाँ से फैलती जाएगी, यहाँ से फैलती जाएगी, और आप बीच बीच में बुझाते रहोगे और साइड से आग यहाँ पर बढ़ती रहेगी। तो आपको करना क्या है, यहीं से बुझा देना है। ओके, तो साइड से बुझा देंगे, यहीं से बुझ जाएगी, यहाँ से बुझ जाएगी, और यहाँ से फिर आग, आगे आग बढ़ ही नहीं पाएगी। तो आपको साइड से यूज में लेना है, साइड, ओके, ना कि आप सेंटर में करें। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। और एक और इम्पोर्टेंट बात ये है फ्रेंड्स कि आपको आग लगने के तुरंत पाँच मिनट के अंदर आपको आग पर काबू पा लेना चाहिए, नहीं फिर आपको भारी पड़ सकता है। ओके, अगर शुरुआत में अगर आप आग पर काबू पा लेते हैं तो बढ़िया है, अगर उसके बाद में पाँच मिनट से अगर आग फैल गई उसके बाद में कंट्रोल नहीं होने की। तो फ्रेंड्स अब बात कर लें fire_fighting_equipments. मैंने यहाँ पर बताया आपको Extinguisher हो गया fire_fighting_equipments के अंदर। ओके, तो इसके मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। अगला है हाई वेलोसिटी वाटर स्प्रे। जो हाई उच्च दबाव वाले वाटर स्प्रे होते हैं उनका यूज में ले सकते हैं आप। ओके, अगला है fire_alarm सिस्टम। जब भी fire_alarm सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसके अंदर जब भी आपके गोदाम के अंदर, वेयर हाउस के अंदर आग लगती है तो ये तुरंत अलार्म बजने लग जाता है। ओके, और आप अवेयर हो जाते हैं। ये जब भी इस fire_alarm सिस्टम के आसपास को-, कोई तापमान फिक्स होता है, उस तापमान से अगर ज़्यादा तापमान हो जाता है तो उसके बाद में ये अलार्म सिस्टम बजने लग जाता है। ओके, तो ये भी आप यूज में ले सकते हैं। ओके, अगला स्प्रिंकलर्स। ये छिड़काव करते हैं। क्या करते हैं? छिड़काव करते हैं। ये आपके पूरे गोदाम के अंदर, जैसे कि ऊपर मान सकते हैं, छत के ऊपर बराबर में ये लगे हुए होते हैं। तब जैसे ये fire_alarm सिस्टम बजेगा, ये स्प्रिंकलर्स क्या है कि खुल जाते हैं और अपने आप छिड़काव कर देते हैं। ओके, जहाँ पर भी आग लगे वहाँ पर अपने आप छिड़काव कर देते हैं। और इसमें क्या है, आपका होज जो होती है, आपका पानी का टैंक जो होता है उससे अटैच होता है और ऑलरेडी इसके अंदर पानी भरा रहता है, पाइपों के अंदर पानी भरा रहता है उच्च दबाव पर। तो जैसे ही यहाँ पर अलार्म बजता है ये अपने आप यहाँ पर पानी छिड़कने लग जाता है। इसके बाद है alarm gong. ये होता है आपके स्टोर हाउस आपके गोदाम के ऊपर लगे होते हैं ये। अब जैसे ही यहाँ पर आग लगती है तो यहाँ पर alarm gong बुरी तरह से बजने लग जाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा अपने आसपास के क्षेत्र में इंडस्ट्रियल एरियाज में बड़े-बड़े अलार्म सिस्टम बजते रहते हैं, तो ये उसी तरह काम करता है। ओके, तो ये जैसे बजेगा आसपास के जैसे यहाँ पर लोकल पीपल्स हैं और यहाँ पर अग्निशमन सेवाएँ हैं, पुलिस स्टेशन है, जो भी है, जो बंदा हेल्प कर सकता है वो उन सब तक आवाज़ पहुँच जाएगी और यहाँ पर आपको मदद मिलती है। एक रेत से भरी बाल्टी अभी आपको रखनी चाहिए, नॉर्मल आग में आप ये काम में ले सकते हैं। ओके, अगला स्मोक डिटेक्टर। ये जैसे ही आपके स्टोर के अंदर धुआँ क्रिएट होता है तो ये स्मोक डिटेक्टर पहचान कर लेते हैं कि कहाँ से धुआँ आ रहा है और ये बजने लग जाता है अलार्म सिस्टम। ओके, तो ये भी आपको लगाना चाहिए स्टोर के अंदर। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं यहाँ पर prevention is better than cure. अगर आप सावधानी बरतते हैं तो आपको बाद में आग के लगने के चांसेस बहुत कम होते हैं, आप पहले ही सावधानी बरतें। ओके, तो इनके लिए safety साइंस का भी यूज में लिया जाता है, safety साइंस को यूज में ले सकते हैं आप। ओके, तो इनमें होते हैं ये safety साइंस कितने प्रकार के होते हैं, ये होते हैं चार प्रकार के, प्रोहिबिशन, वार्निंग, इंफॉर्मेशन और मैंडेटरी साइंस और कमर्शियल भी बोलते हैं इनको। तो पहला है निषेध, निषेधात्मक प्रोहिबिशन साइंस। ओके, तो इनकी शेप जो है राउंड होती है, कलर बॉर्डर रेड होता है, इमेज ब्लैक होती है। अगला वार्निंग चेतावनी चिन्ह, ये होता है शेप ट्रायंगुलर होती है, त्रिकोण होती है। ओके, बैकग्राउंड कलर येलो होता है और इमेज ब्लैक होती है इसके अंदर। ओके, अगला है यहाँ पर बात करें इंफॉर्मेशन साइन सूचना चिन्ह की, इनकी शेप स्क्वायर होती है, वर्ग होती है, बैकग्राउंड ग्रीन होता है, इमेज वाइट होती है। अगला मैंडेटरी साइंस आदेशात्मक चिन्ह। ओके, तो ये शेप राउंड होती है, बैकग्राउंड कलर ब्लू होता है, इमेज वाइट होती है। तो ये भी आप साइंस का अच्छी तरह से प्रयोग करें और आपके स्टोर के अंदर गंदगी नहीं होनी चाहिए और आपके जो सारे रास्ते जो है, आपकी सीढ़ियाँ है, ये सब आपकी क्लियर होनी चाहिए, वहाँ पर सामान बिखरा हुआ नहीं होना चाहिए। और जिससे कि एंबुलेंस और आपके fire_fighting_equipments जो भी है वो अच्छे से आ जा सके। ओके, और आग लगने की स्थिति में आपको क्या करना है, स्टेयर सीढ़ियों का काम में लेना है, ना कि लिफ्ट को, क्योंकि लिफ्ट जो है इलेक्ट्रिकल चलती है और इस स्थिति में जो है क्या होता है कि आग लगने की स्थिति में आपकी सारी बिजली व्यवस्था ठप ठप हो जाती है और ज़रूरी नहीं है आपकी आग जो है इलेक्ट्रिकल में भी लग सकती है, इलेक्ट्रिकल आग भी हो सकती है, तो आप लिफ्ट में फंस सकते हैं। और भयंकर आग आग लगने की स्थिति में लिफ्ट जो है आप भी समझते हैं स्टील या फिर अदर मेटल धातु की होती है जो गर्म होकर आपकी स्थिति बद से बदतर हो सकती है। ओके, तो आपको अच्छे से ध्यान में देना ना बिना किसी हड़बड़ाहट के। ओके, आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए किसका, Fire Extinguisher का अच्छे से यूज करना चाहिए, आपको ट्रेन होना चाहिए, प्रैक्टिकल होते रहने चाहिए आपके अच्छी तरह से। बात करें फर्स्ट एड प्राथमिक उपचार में एबीसी क्या होता है, पहला है एयरवे, एयर आने दे। ओके, अगला है दूसरा ब्रीथ चेक, यहाँ पर आपको क्या करना है, ब्रीथ साँसें चेक करनी, फिर होता है सर्कुलेशन चेक करें। अगला नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ बर्न। अगर मान लो जान यहाँ पर थोड़ा बहुत नुकसान होता है, कोई जल जाता है तो कितने प्रकार से जल जल सकता है, तो ये जल सकता है यहाँ पर तीन प्रकार से, first degree, second degree, third degree. तो बॉडी की त्वचा का ऊपरी भाग जलता है फर्स्ट डिग्री के अंदर, सेकंड के अंदर बॉडी की ऊपरी दो परत जलती है और तीसरी के अंदर पूरा शरीर अंदर तक झुलस जाता है, ठीक है। ओके, तो ये तीन प्रकार के हो गए। इनके उपचार की बात करें तो फर्स्ट डिग्री से ठंडे पानी से धोकर क्रीम लगाते हैं और दूसरे में क्या करते हैं, पंद्रह से बीस मिनट तक सेकंड डिग्री बर्न होता है उसके अंदर उपचार के अंदर पंद्रह से बीस मिनट तक ठंडे पानी में धोते हैं। ओके, तीसरी डिग्री, तीसरे में बात करें तो मोटे कपड़े से लपेट कर सूती कपड़े में लपेटेंगे। ओके, और उसे तुरंत अस्पताल ले जाते हैं। ओके, तो आपको इसका पूरा ध्यान रखना चाहिए। आपको यहाँ पर सिक्योरिटी मेजर्स जो है, इंफॉर्मेशन जो है, इंस्ट्रक्शन जो है, उनका अच्छी तरह से पालन करना चाहिए। ओके, अगला है यहाँ पर कलर्स कोड ऑफ बिन्स, जो आपकी गंदगी के जो बिन होते हैं वहाँ पर, जो मैं रैक की बात नहीं कर रहा हूँ, जो आप कचरा डालते हैं उन बिन की बिन्स की बात कर रहा हूँ। तो इनके लिए कलर कोड यूज में लिए जाते हैं, वो होते हैं यहाँ पर प्लास्टिक, प्लास्टिक जो डालने के लिए येलो कलर का बिन यूज में लेते हैं और ड्राई वेस्टेज सूखा कचरा जो है उसको डालने के लिए ब्लू कलर के बिन को यूज में लेते हैं। वेट गीला कचरा को डालने के लिए ग्रीन कलर के बिन्स को यूज में लेते हैं और धातु अपशिष्ट को डालने के लिए रेड कलर के बिन्स को यूज में लेते हैं, क्योंकि इसको अच्छे से पालन करना चाहिए। अगर आप इनका नॉलेज नहीं है और आप किसी भी प्रकार का गलती करते हैं, ओके, अब मान लो यहाँ पर वेट में आप डाल देते हैं, यहाँ पर धातु अपशिष्ट में डाल देते हैं, गलत में डाल देते हैं, तो इससे रिएक्शन होकर जो है आग लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आ-, आपको अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यहाँ पर मेथड्स जो कि fire fighting में काम में आते हैं, कमेंट्स भी बताएं आपको। और आपको यहाँ पर कंप्लीट नोट्स जो है यहाँ पर आपको एप्लीकेशन पर देखने को मिल जाएगा। और आपको और गारंटी के साथ कहता हूँ इससे एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाने वाला। ओके, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारी मेहनत को रिकॉग्नाइज करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए, स्टे होम स्टे सेफ, जय हिंद।